which is x d e j omega is equal to simply x d j omega by d. omega की जगा पे omega by d अगर substitute करोगे, so you will get x d e j omega expression. करके देखने पे शगर आप ने करना है. आप क्या करेंगे? omega, small omega की जगा पे ये expression. small omega यहां से किसकी खुला सक्ट क्या, capital omega by d. अगर मैं small omega की जगा पे capital omega by d substitute करो, यहां पे capital omega by d substitute करो, so this basically it a term है. this term and this term are exactly same. तो ये expression, donor transforms में बेसिकली ये difference है. And what is this? This is basically normalization. ये basically क्या है? Simply normalization है. अब ये x p j omega का expression है लिखा है दुबारा. इक है जो के पहले हम देख के आचुके, ये spectrum जो शिफाना चुड़ होगा, और ये उसने x d e j omega का expression है, which is normalized with a parameter t. अब ये सारी कहानी जो मैंने यहां आपे जबानी के लाँ मी सुना ही है, इसको मैं आपके सामने रख रहा हूँ. properly expression. देखें, ये आप अरेडी देख चुके हो. कहाँ पर देख चुके हो? ये के मन है? ठीक है? ये expression के मन है. वो expression है यहाँ पर दुबाराई के लिए. ठीक है, दो टाइम परियर्ट हैं. पहले में T is equal to T1 है. दूसरे में T is equal to 2 T1 है. इसमें sampling time के वह ज्यादा है. इसमें sampling time कम है. तो आपने देखा कि यहाँ पर impulses आपस में खरीब हैं. यहाँ पर impulses एक दूसर से दूर हैं. ठीक है? यहाँ पर यह है T. रही है और यहाँ पर T बेख करें रही है. और यहाँ पर यहाँ पर T is equal to T1, T is equal to T1. अगर आप वाल्यू पर यहाँ पर T is equal to 1 और यहाँ पर T is equal to 1 और यहाँ पर T is equal to 2 लिए 3 यहाँ पर samples दूर हैं. Okay, and then this is the final expression कि उसके बाद कर मानना नर्मालाइजाशन करें. based upon the samples, आपकी signal की destruction होगी. Now the question is, कि यार, यह जो X, T, E, J, Omega, जो यहाँ पर normalization की है, frequency domain में इसका क्या impact आता है, इसका क्या visualize किस्ता कर सकते हैं? देखें. यह आप लोग अलरड़ी देख चुके हैं. अच्छा, यह रपिटीशन है की. एक signal है, यह उसका spectrum उन्हें आज्यूम कर लिया. X, P, J, Omega, आप लोगों को आलरड़ी पता है, X, P, J, Omega क्या था? जहाँ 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 पर Omega S है, यह Omega S है. क्या होता था X, P, J, Omega में? कि जहाँ जहाँ पर beta Omega S है, वहाँ वाँ पर spectrum को ले जो आपने. और उसको scale कर देते तो 1 by D1 से. अब यहाँ पर जो कि sampling time कम था, तो spectrum एक दूसरे से करीब हैं. ठीक है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमने कात है T equal to 1 है, यहाँ पर हमने कहा दिया T equal to 2 है. यहाँ पर basically T equal to D1, T equal to 2 T1. तो basically यहाँ पर sampling time कम है, तो मैं आपको बता चुक हूँ आरड़ी. तो मैं आप लोगों को आरड़ी बता चुक हूँ कि जब T की value जादा होगी, तो spectrum जो हैं दूसरे के करीब होगे. तो यहाँ पर spectrum करीब है. अब important बात जो है, वो यह है, कि यहाँ पर उसने XDEJ omega discrete time spectrums draw की है. क्या फर्क है तो हमें normalization की है, जहाँ पर minus 2 pi 2 pi by T1 आता था, वहाँ पर simply 2 pi r है. जहाँ पर 2 pi by T2 आता था, वहाँ पर simply 2 pi r है. So that is the implication on the spectrum. यह बाइदा प्रॉपर्टी कोन सी है, अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए, यह प्रॉपर्टी यह वारी है, जो यूज हो जी है. यह प्रॉपर्टी बिटर जी हो जो यहाँ पर A की वैल्यू बेसिकली 1 over 2 pi pi वाल है. A की वैल्यू इस पर्टिकुलर चेंपर में 1 over 2 pi pi वाल है. जो कि हम प्रॉपर्टर है. तो simply आपने scaling कर दिये हैं. Okay, frequency scaled version आपके पास यहाँ पर generate हो रहाए है. Normalization का impact. यह हम क्या चीज़ स्टडी कर रहे हैं? हम स्टडी यह कर रहे हैं कि इस स्टेज से, इस स्टेज पर जाने में, जहाँ पर आपने normalization की, आपके frequency domain में क्या impact आता है? तो यह आपको already known है. यह आप लोग को already ही पता है. यह चीज़ आपके लिए नियू हुआ है. Scaling हो रही है है. Frequency scaling हो रही है. आपके पास spectrums आप देख रहे हो, यह जूसरे के मदीब करीब आदे हैं. So this is the relationship between, remember, this relationship, discrete time frequency, continuous time frequency. जब sampling करते हो, तो इस त्रीके से आपस में related हो. Concluding slide. Conversion of a discrete time sequence to a continuous time signal. वाफस D to C conversion के सरा होगी. D to C conversion में आप उसी तरीके से processing, अचा, अब मैं वाफस सरा हुआ है. अभी हमने क्या explain किया है? हमने यह चीज़ explain किया है. ठीके जहाँ पर हमारे पास X, T, N generated one. फिर कोई discrete time system में से पास करेगा, कुछ processing होगी, और फिर D to C conversion है. अब D to C conversion कर रहा है. Conversion of discrete time sequence to impulse train. उसी तरीके से impulse train में, पहले आप लोगों ने T से divide किया था, अब आप T से multiply करोगे, और उसके बाहर उसको low pass filter में से पास कर दोगे. जो इस तरीके से, से तरीके से कुट पी खुट रहा है, तो यह को रहा है, और उसकी कुट आप रहा है. Overall system for filtering and continuous time signal using discrete time filter. यह सारा का सारा process. मेरी आवास, आप लोग समेलिए. इस इस मा इंपुट, इस मा बोर रौ, इस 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 आपूट रहा है, और रहा है, what is happening is x sorry y c t output जो कि आप सुन रहे हैं इस ताइम पे that is simply equal to input जो कि मैं यहां से बोल रहा हूं involved with h of t h of t क्या है यह पूरे system का impulse response है हम यह कहते हैं हम यह कहते हैं that h of t is simply h c यह पूरे system का impulse response है पूरे system के अंदर क्या क्या आता था मेरी आवास को सबसे पहले यहां पे impulse train sampling हो रही है we multiply our signal okay let me summarize continuous time signal which I am speaking when it goes into my microphone there is an analog to digital converter what does it do it will multiply my signal with an impulse train function and will generate a sampled continuous time signal then sampled continuous time signal will be converted into a sequence to the normalization okay what we are going to do is we are going to do this frequency sustaining normalization and this is a discrete time signal then this discrete time signal which is my audio now in a sample state will be converted into the packets will be converted into the pits will be transmitted to the internet to your device and your device will receive my back wires in a form of packets then what will happen this is my voice received at your end now my wires will be converted back into an impulse train wafa simple strain may convert hogey by multiplying it with the P now and then this sampled output signal this will be passed to a low pass filter and after that ideal reconstruction is happening and you are listening to my wife this is the overall system for filtering our content time signal using a discrete time filter with this we conclude the chapter number 7 the rest of the articles we will not go through them and we will end the course at this point so this is the second time the regular stock when it is on earth everybody will end the course the rest of the program is the third time we will end the course of the course of the course of the रहां जी भी बिल्कुल-ुकल okay तो फिसक्सकर देहां जो पूछ लेते हैं आपके बता है रहां जो एक फैल को खी से की अधी तक जिन नोगा नहीं किया वो श्पोंच करें है आद के लच्छे okay, there were a couple of questions जो के मैंथ्वार्म पूछ राइस से कुछ के देए किसी भी audio signal को record, sorry audio, किसी भी musical signal को record करने के लिए, गाने गानों को record करने के लिए, usually जो हम sampling frequency use करते है, वो sampling frequency होती है, तो even 44.1 रहां, एक samples per second, यहुड को तो, पॉकुर करने कर रिक लिए एक मीजिकल सिंगनल को रिकॉर्ड करने केरिए कि लिए आम इसकी श्याम दिनकर तो हम सेंपल्स पर सेकंड घूमस करते हैं मेरा पंच्शन यह ता कि यह का कहा से आती है अब जशन में पता है कि सर जब हमने नैकस्त सैंप्लिंगिब कुरों भी ने जो पड़ा था तर अम कहते हैं कि जो मैक्सिमंम स्रेक्वण्सिया से तो हमारी सिंप्लिंग रेक्वणसिया इस वह दो गुना से ज़ादा है कि अ ही ब्रोफा ही अन्य गाया थेटा लिदी किलो हर्ट्स, का व STEPHAN grandi मुझा लेहे हाँ निए ती किलो हर्ट्स हें पर शुन्य खें ने म्सेंपनिंग कि उनी फ्यर्ट्स, की मि आड़ा ही ज uin हैं ग शकْचाई वसे विगांगी हो झाई म्हें ब्रचता है ओश्विए आमेरे च्भ नितुं करो भादı रहा कि ह réussi कमरेना डिक लग के लिएिर उन आव मेरे राओं कि अब्हुन के सफे बीरोगोंबे हैं ञीजन च唱 है यूार सुन सेのkylख निपना यहाँ कि इस अ करक वैद्ः आपश सब्देआ करिक द यूर्ब भाया सक्टेन कि हुम hz 20-20 kHz, 20-20 kHz, 20-20 kHz, 20-20 kHz frequency range we can actually hear, इनको हम सहाँ है, ही कि अप देखो, 90's criteria यह कहता है, कि आपको, अगर सेम्पनिंग करनी है, प्रोपर ली तो इसम्पनिंग आप मीजिकल सिगनल में इसका मतलब है पीस किलो हर्ट से उपर की फ्रिकॉंसि भी हो सकती हैं एक म्यूजिक सिगनल के अंदर लेकिन वह थो के सुन नहीं सकती है उनको स्टोर करने का को पर प्रपस नहीं है तेखो जो चीज़ आप सुन सकते हो जो अप क्रेंच अप सुन सकत है कि जो minimum sampling frequency होनी चाहिए हम क्या कहते हैं omega should be greater than two times omega m या f should be greater than two times fm ठीक है so maximum frequency 20 kilohertz है sampling frequency हम usually रखते हैं greater than two into 20,000 मैं इसको करता हूँ यह 40,000 बनती है इसी वज़ा से हम यूजली 44100 sampling frequency रखते हैं ठीक है this would ensure that we can reconstruct back our signal without any elizing और उसमें यह तमाम frequency ranges मुझूद होंगी ठीक है यह रिकास्ट्रक बैक idly हो जाएंगी इस वज़ा से नॉर्मली जब आप गानों को record करते हैं studio's के अंदर तो minimum sampling frequency इतनी तो रखनी ही पड़ती है जो high quality audio होती है उसमें samples इससे भी कई ज्यादा होते है ठीक है इससे भी कई ज्यादा samples आपके पास आप recover store करते हो तो यह reason है अच्छा अब मेरा question आपके है क्या होगा अगर let's say let's say मैं कहता हूं कि मैं अपने गाने को record करूंगा लेकि मेरे पास samples होंगे 30,000 samples per second क्या हो सकता है मेरे signal के साथ इसक्राइब सकती है टो सकती है एक। अंदर सेंपल रहा हूं ठीक है तो सिंगनल रीकॉंटाट बैक होगा उसमें क्या डिफरेंस होगा क्या वो रिजनल ही होगा साफ विकॉंसी असमें काम होगे कौंसे विकॉंसी कंपड़नेंट उसमें नहीं होगे कि यहां अगर मैं तुम से यह पूछू कि इस रेंज में 20 से 20 किलो हर्ट के दर्म्यान अगर मैं यह से यूज करता हूं तो कौन सी फ्रिक्वेंशी रेंज नहीं आएगी तो क्या अंसर दोगे में 30 तुम से अगर लोड़स के दर्म्यान वापस कर दोगेंशी 15 क के से अपर की जितनी फ्रिक्वेंशी जहीं में वापस कर दोगेंशी तो नम्बर बताओ उना फिफ्टी फाइव फिफ्टी फाइव इसकी रीजन ये है कि वो सारी की सारी अलाइजिंग के अंदर आ जाएंगी अलाइजिंग से क्या होगा कि ये तमाम फ्रिक्वेंसिस 15 से लेके 20 किलो हट्स के दम्यान जो फ्रिक्वेंसिस हैं ये अपने आपको मेरा ये था मैंने ये पूछा था कि टैनिकों नेट्वक्स में जब हम बात कर रहे होते हैं मेरी जो आउडियो है इसको इसकी सैंप्लिंग के दुरान जो हम लोग रेड यूज़ करते हैं वो यह है इसकी क्या वज़ा है सद्स लेख 20etta फेकरने के बात कर रहे हैं इसमें इन से क्रेडर नहीं हुझाड अस्ञेह। कि अफ़ाद करने की जो मैं बाथ कर्रहुंसि रेंजिस होती है मेल की थोड़ी सी कब मैं फीमीन चोड़ी सी जादा बड़ी तयाद में से जीरो से 3.5 किलो हर्ट सब इसाद बेटा बताओ सज 0.3 kHz से 0.34 kHz से 0.3 kHz तर 10.3 kHz से 0.3 kHz से 0.3 kHz से 0.3 kHz 4 kHz पर किलोवेट्स का मतलब यह है कि हमारे पास 4000 is the maximum frequency sampling frequency f should be greater than and equal to two times FM इस विद्धा से उसलिए हम 8000 samples per second की sampling frequency यूज करते हैं टेलेफोन नेट्वर्स लास्ट क्वेश्चिन जो मेरा था लास्ट ताइम वो यह था कि वीडियो के अंदर जो फ्रेम रेट होता है वो यूजरी 25 फ्रेम पर सेकंड से आनवर्ड स्टार्ट करते हैं मिनीमम 25 फ्रेम पर सेकंड हम रखते हैं इसकी क्या रीजन है सार वो 50 हर्ट क्योंके हमें फ्रिक्वेंसी है मेरे मुल्क में यूद हो रही है तो इसलिए 25 फ्रेम फ्रेम रखते हैं इसलिए ताके वो 50 हर्ट को मैच करते हैं अब तो इसलिए 25 फ्रेम फ्रेम पर सेकंड नहीं होता है जिसका दूर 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 तक तो आप ने मुझे बताईए उसे कोई लिना देना नहीं है इसका अंसर मैं आप लोगों को खुद बता देता है क्योंकि इसका आंसर प्रॉब्डी आप लोगों को नहीं मिला होगा यह इमज़ प्रोसेसिंग से तोट तर देते हैं करते हैं कि सुर्म करते हैं कि इस निए लुट का बात करना जा रहा था वह कॉने प्रात्य क्लाश्य ℹ मींडर की स्पीड होती है जो होनी चायी जिस पर हमें जो हमारा पिक्चर्स हम वीडियो के और जूवरी एक रियन मोशन के फो Tack अगर इसे कम होगी तो क्या होगा वो लैक करेगी वीडियो हमारी फिर लैक करेगी तो यह तुम्हें किस तरह पता चला कि यहां पर टूंटीफाइफ प्रेम जो है वो काफी है तो हमें मोशन नहीं होगी हमें लगेगा कि यार यह कॉंटिन्यूस मोशन नहीं है देखो वीडियो जो आप देख रहे होते हो वह बेसिकली इमेजिस होते हैं ना हम इमेजिस को एक पर्टिकुलर स्पीड के उपर प्ले करना शुरू करते हैं आपको ऐसे लगता है यार कॉंटिन्यूस मोशन है यानि कि यह कॉंटिन्यूस टाइम सिगनल है हाला कि सिगनल तो डिस्क्रीट टाइम है वीडियो जो है डिजिटल वीडियो जो आप लोग अपने कंप्यूटर या अपने लैपटॉप म है माते हूँ वह तोब सब्सक्रीट टिलेए है कि कि यह कॉंटिन्यूस मोशन नहीं है अब यह नंबर होता है एक प्रॉपर्टी है हमारी पर्सियस्टेंस प्रॉपर्टी ओफ आ यह चीज़ बताती है कि हमारी आँख जो है कि कितनी देर तक एक इमेज को याद रखती है भी आता है और कुछ जोंगा पर वन बाइ थर्टी भी आता है यानि कि मेरा मेरी आंख एक इमेज को वन बाइ तो वाट वी नीड टो एंशेर इस यह 25 फ्रेंपर सेकंड जो बेसी करी यह वन ओवर थर्टी से उज भी आप किया हुआ तो ट्विटिफ़ पर सेकंड के उपर जब आपने वीडियो को अवर प्ले करते हैं तो पर सिस्ट प्रॉपर्टी अपाई जो है उसको हम फुल्फिल क इस नौट पाईव आप अगर फिफ्टीन फ्रेंपर सेकंड के उपर एक वीडियो को प्ले करेंगे तो जो मेरे दोस्ते का कि डिले आये गा तो आपको फ्रेंग अलग अलग नजर आना शुरू हो जाएंगे यार अब फ्रेंग चेंज दूए अब फ्रेंग चेंज हो है ठ स्था क्वेशन आपके सिस्टम से अप लेटी जो को पता हो ना जाए जाए ये आप उज़ए शहां जाप कर दो किश्वर्य ने पहुछ जादा डालने से शिस सके इंपक्ट कहुंग्ट हों कि अधिए बहुत जादा प्रेंग्स का इंपक्ट देखें अब यह बहुत जादा गोर करें थोड़ा सा जो